हेई गाईस इस फिक्रम सिंग फ्रम माई प्लेनट और भाई चलो आप लोग को फटावर से लेटेस्ट क्रिप्टो न्यूस अपडेट से देते हैं इस न्यूस अपडेट में सबसे पहली खबर है हमारे पास डेली से रिसेंटली डेली में एक पुलिस कंप्लेंट दर्ज की गई है जिसमें एक महिला ने कंप्लेंट लिखाई है कि भई किसी कंपनी ने उनको स्कैम कर लिया है और उनके पास से 35 लाख रुपए के बिटकॉइन वो चोरी कर ले गए है एक्चल में हुआ क्या था कि इन कंप्पनी वालों जो है इन महिला को भरोसा दिलाए था कि अगर ये इनकी कंपनी में पैसे डालते हैं तो ये हर महिने इनको 12% का रिटन जो है वो देंगे तो भई इन्होंने भी सोचा कि चलो ट्राइ मारके देख लेते हैं और इन्होंने स्टार्टिंग में 25,000 रुपए सैंपल के तौर पे इस कंपनी में इन्वेस्ट किये और जैसे इन्होंने इन्वेस्ट किये तो कंपनी वालों ने भी हर महिने 12% रिटन इनको देना शुरू क कि घए और बहुत सारे लोगों को ऐसे बोलके इन्होंने इस कंपनी में कई लोगों से पैसेवी इन्वेस्ट करवाई और ऐसे करते-करते अल्मूस्ट 15,20,000 रुपए इन्होंने इस कंपनी में इन्वेस्ट करवाह लिये लेकिन जैसे-जैसे टाइम बीथता गया 12% का रिटन देना बंद कर दिया और उस रिटन के बदले में वो कंपनी उनकी खुद की क्रिप्टो करणसी देना शुरू कर दिया फिर यह जो महिला इनको यह बात अच्छी नहीं लेगी इनको लगा कि यह क्या चल रहा है पहले तो इन्होंने बोला तर ट्रोल परसंट इनके पूरा हैक हो गया और उस बिटकवाले में इनके पास साथ बिटकवाईन ते जिसकी करन्ट वैल्यू 35 रुपए के असपास चल रहे तो वह 35 रुपए के लिए तो वह 35 रुपए उस कंप्रेने एकदम से करे मतलब की इन्होंने जो 20 लाख पर रुपए इन्वेस्ट क गए और तोर उसके साथ यह जो 35 लाक इनके bitcoin wallet में थे वो भी scam होगे तो all together पूरा इनको almost 55 लाक रुपे का एकदम चुना लग गया और मैं भी आपको यार यही बोलना चाहूंगा ऐसे scams में कभी भी मत फसा करो मेरे वाई किसी भी चीज को आप ऐसे observe करते हो ध्यान से देखो उसके बारे में पूरा पर्क हो और उसके बाद ही किसी भी चीज में invest करो क्यों यह चोटा amount में 55 लाक इनके scam हो यह कोई छोटी बात तो है नहीं तो इसलिए ऐसी scam company से हमेशा दूरी रहो और अगर आपको invest करना ही है मैं आपको बोलूँगा कभी भी कोई भी company में अगर तो आप हमेशा दूरी भागना और दूसरी बात अगर फिर भी आपको किसी में invest करना ही है नई company में तो हमेशा चोटा amount invest करो जैसे इन्होंने किया था starting में 25,000 इंवेस्ट किये लेकिन आगे जा जा कि जो है company ने इनको भरोसा दिलाया और उस चक्र में यह ऐसे scam और तो आने वाले टाइम में भी जो है वह आपको scam नहीं करेगी तो हमेशा इन चीज़ों को आप हमेशा ध्यान में रखके invest करना वरना आप भी आने वाले टाइम में जो है इस लिस्ट में शामिल हो जा गयो और भी आपको एक बेस तरीक बता हूं scam ना होने का तो मैं मानता हूं ह इसी कंपनियों में आप invest करो उसमें आपको scam होने के chances बहुत ज्यादा कम रहेंगे लोग करते क्या नहीं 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 कंपनियों पैसे डाल देते हैं फिर ऐसे जाके जो है scam हो जाते हैं तो अब बस इस रिपोर्ट को यहीं पेंड करते हैं अब आगे बरते हैं दूसरी क्र क्रिप्टो न्यूज है भई थेल्टर नाम के क्रिप्टो करन्सी से रिलेटर जिसे हम यूएस्डीट भी बुलाते हैं रिसेंटली हुआ यह है कि यह जो यूएस्डीट नाम का कॉइन है इसने रिसेंटली बिट्फिनिक्स में 300,000,000 यूएस्डीट कॉइन एक्ट्रा करते हैं बेसिकली यह जो थेटर नाम का क्रिप्टो करंसी है इसका मेन एम यह है कि एक यह जो थेटर नाम की कमपनी है यह एक थेटर कॉइन के बदले में एक यूएसज़टी एक अमिरिकन डॉलर जो है उसको अपने बैंक एकॉन में डिपोसिट करवाएगी मतलब कि अगर के यह जो थेटर कंपनी 100 यूएसज़टी कॉइन कॉइन्स रिलीस करती है तो उसको अपने बैंक एकॉन में 100 यूएस़टी डॉलर भी ॥ेपोसिट करवाने पड़ते हैं यह इस कमपनी का रूल है इसके बैंक एकॉन में जितने के यूएसज़टा आएएगे उतने के यह Threader Coins release करेगे मतलब की टेक्निकली अगर आप देख लो तो एक US Dollar और एक USDT दोनों एक समान होते हैं ये इस Company का Main Aim होता है लेकिन February महिने में जो है इस Company ने पूरे 850 Million के USD मतलब की पूरे 5500 करोड रुपए के USDT Coins जो है उनको Bitfinex में ऐसे लॉंच कर दिया था February महिने में एकदम से फिर कई लोगों ने इस पर शक किया कि एकदम से इसके पास इतने भारी भरकम पैसे कैसे आगे क्योंकि इस Company का Main Aim यह है कि इसके Bank Account में जितने के डॉलर होंगे उतने के यह Coin Release कर पाएगा तो फिर एकदम से रात और रात तो कोई बारिश हुई नहीं पैसे की के इसके Account में 5500 करोड रुपे एकदम से आगे तो फिर इसने इतने Coins Release कैसे किये लेकिन फिर अभी जो है रिसेंटली एक और News आया और उसमें यह पता चलाए कि अभी इसने वापस Bitfinex में 300 Million USDT Coins जो है वो Release कर दिये हैं अब यह चक्कर जो है यह अभी स्थेटर कॉइन पे शायद आ और ज्यादा भारी पड़ रहा है और इस चीज़ से जो है यह कॉइन अभी थोड़ा स्काम होते तरफ दिख रहा है क्योंकि भाई बिना किसी Reserve के यह कैसे इतने सारे Coins Release कर रहा है यह किसी को समझ में नहीं आ रहा है और तो और यह अपने जो Accounts है उसको भी किसी के साथ Verify नहीं करवा रहा है मतलब कि यह अपने Books of Accounts की Audit नहीं करवा रहा है अगर यह अपने Accounts Genuinely Maintainten कर रहा है मतलब कि अगर इसके Bank में सच में इतने सारे पैसे है तो भाई किसी Auditor को बुलाओ उसकी Verification करवा लेकिन Thetter जो है किसी Auditor को बुलवा के अपने Bank Account की Verification भी बिल्कुल नहीं करवा रहा है और इसी के चलते इस Coin पे ज्यादा से ज्यादा लोगों को अभी शक बना हुआ है और मैं मानता हूँ ऐसे टाइम पे ऐसी Cryptocurrency से हमें दूर रहना ही अच्छी बात होगी क्यूंकि भाई ये हमने देखा है February महने से हम देख रहे हैं ये पहरे 850 Million इसने ऐसे लांच कर दिये अभी 300 Million के नए coins इसने लांच कर दिये तो ये कैसे लांच कर रहा है बिना इतने पैसो के वो किसी को समझ में नहीं आ रहा है और ये चीज जो है थोड़ा स्टैम होने की तरफ दिख रहे हैं तो इस Cryptocurrency से आप भी थोड़ा बहुत अभी दूर रहना अब हम आगे बरते हैं तीसरी Crypto News की तरफ तो तीसरी Crypto News है भाई Air Asia से related Air Asia मैं मानता हूँ आप सभी जानते हो बहुत बड़ी airline कंपनी हैं मलेशिया की ये कंपनी हैं लेकिन बहुत ही बड़ी airline कंपनी हैं हमें इंडिया में भी ये airplane की services provide करती है Recently Money 2020 Asia Conference में जो है इस Air Asia के CEO गए थे उन्होंने वहाँ interview के दौरान कहा है कि ये अपनी खुद की एक Cryptocurrency पर काम कर रहे हैं और ये चाहते हैं कि उसका ICO भी जो है वो जल्द से जल्द launch हो जाए इनका plan ये है कि आने वाले time में जो है ये एक ऐसी Cryptocurrency बनाए जिससे आप Air Asia के किसी भी flight में जो है travel कर पाए और तो और उसमें travel करने के लिए और वहाँ पर जो है सारी services आप पाने के लिए आपको ये reward points भी देने की सोच रहे हैं और वो reward points जो है ये अपनी खुद की Cryptocurrency के तौर पर ही देंगे हाला कि अब इस Air Asia के इस नई Cryptocurrency का नाम क्या होगा ये इन्होंने कुछ भी नहीं बताया इन्होंने बस ही कहा है कि ये Cryptocurrency पर काम कर रहे है और उसका ICO भी जल से जल तग्रीज होगा तो ये जो है एक बड़िया न्यूस की तरफ साबित हो सकते अगर ऐसा होता है तो ये दुनिया की पहली ऐसी Airline Industry बन जाएगी जिसने अपनी खुद की Cryptocurrency लांच कियो और मैं मानता हूँ ऐसे आने वाला टाइम हर एक इंडिस्टिय में अगर होता रहे तो यार Cryptocurrency की value भी आने वाले टाइम में बड़ेगी और लोगों को भी जो है इन Cryptocurrency का use सही डंग से पता चलेगा अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी चौती Crypto News के तरफ और चौती Crypto News है भई UK यानि United Kingdom से Recently जो British Government है उसने announce किया है कि वो आने वाले टाइम में Crypto Asset Task Force को launch करेगी और इस Task Force का काम होगा Cryptocurrencies के सारे negative points को दिखाना और Cryptocurrencies के सारे positive points को दिखाना मतलब कि Cryptocurrencies से होने वाले नुकसान और Cryptocurrencies से होने वाले फाइदे इन सभी को पूरी तरीके से ये Task Force पड़ेगी उसके बारे में पूरी चर्चा करेगी और उसके बाद जो है ultimately एक decision लेगी कि क्या करना चाहिए इन Cryptocurrencies का अगर आप इस चीज़ को ध्यान से observe करें तो ये बिलकुल सेम उसी committee की तरह है हमारे इंडिया में अभी चल रहे है जैसे अरुन जेटली जिने एनाउंस किया था उन्हान कहा था कि Cryptocurrencies पे हमने एक committee बिटाई है जो Cryptocurrencies के बारे में पूरी research कर रही है वो उसके बारे में पूरी जानकारी पा रही है और वो देख रही है कि इनके फाइदे क्या है नुकसान किया और पूरा ओवर्यू करने के बाद ही जो है यह committee कुछ न कुछ रिपोर्ट देगी अब यही सेम प्रिंसपल फॉरो कर रहा है यह British government जिन्होंने अभी यह Crypto Asset Task Force को लॉंच करने का बताया है हाला कि यह Task Force कब लॉंच होगी वह हमें नहीं पता लेकिन जैसे लॉंच होगी वह इसके बारे में पूरी रिसर्च करेगी और आने वाले टाइम में इंग्लैंड में Cryptocurrency के हालत क्या होगी वह भी हमें समझ में आजए और मैं मानता हूँ यह अच क्लियर हो जागे नहीं तो सभी के दिमाग में कुशन मार्क बैट गया है कि क्या होगा Cryptocurrency का क्या होगा अगर ऐसे टास्क फोर्स बिटती हैं और फिर वह पूरा रिसर्च करके कुछ ने कुछ ने कुछ डिक्लेयर कर दे तो यह सभी कुछ है एक क्लेरिटी आ जाएगी कि क इनका नाम है जैक डो से रिसेंटली टाइम दर टाइमस ओफ लंडन की जो न्यूज होती है उसके एक रिपोर्ट में इन्होंने कहा है कि आने वाले दस सालों में जो है दुनिया की सारी करंसी खतम हो जाएंगी यानि कि डॉलर इंडियन रूपी वगेरा जो भी करंसी से य अभी थोड़ी बहुत टेक्निकल फॉल्स है जैसे कि बिटकॉइन को अगर आप किसी को सेंड करते हो तो वह बहुत धीरे-धीरे से संड होता है दो तिन गंडे लग जाते है उस सामने वाले के एकॉन में जाने में और बिटकॉइन की ट्रांसेक्शन फीस भी बहुत हाई ह लेकिन आने वाले टाइम में जो है टेक्नोलजी ऐसे आने वाले टाइम में टेक्नोलजी इवाल होगी बड़िया से बड़िया टेक्नोलजी हमारे पास अवेलबिल होगी और उसके चलते जो है मैं मानता हूं कि बिटकॉइन जो है उसकी भी टेक्नोलजी इवाल होगी और Bitcoin की जो transaction fees है, वो भी सस्ती हो जाएगी, और तो और Bitcoin की जो transfer speed है, वो भी एक दम बहुत जबरदस हो जाएगी, और इस चीज़ से altogether इनका ये मानना है कि भई, आने वाले 10 सालों में जो है, Bitcoin ही दुनिया की number one currency बन जाएगी, और बाके की सारी currencies जो है, वो बंद बर जाएगी, मत और पूरी दुनिया में US dollar जो है, वो सभी top पे चलती है, तो ऐसे हर एक country के अपनी-अपनी currency होने की वज़े से, export और import में हम सभी को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, हम सभी को US dollar पर ही dependent होना पड़ता है, क्यूंकि वो एक stable currency है पूरी दुनिया में, और इसी के चलते तो 65 रूपिस के आसपास पहुँचे है, मतलब कि Indian रूपी की value, US dollar के बराबर नहीं हो पारे, वो हर बार गिरती जारी है, उसका reason क्या है क्योंकि हम export और imports के लिए US dollar को यूज़ कर रहे हैं, हम एक currency को preference दे रहे हैं, और उसके चलते हमारी खुद की currency जो है, उसकी value गिरती जारी है, लेकिन अगर आने वाले time में ऐसे सारी currencies बंद बढ़ जाए और bitcoin सिर्फ एक currency बन जाए, इससे सभी countries को जबरदस्त फायदा हो सकता है, exports, imports में किसी को ये नुकसा नहीं होगा, और लाखो करोडों countries को जो है, I mean लाखों करोडों लोगों को इस चीज़ से बहुत ही ज्यादा फायदा बहुत सकता है, क्योंकि हम आप यहां clearly देख लो, Indian रुपी और US डॉलर को आप compare कर लो, एक US डॉलर की value इंडियन रुपी में 65 रुपी के बरबार है, मतलब कि Indian रुपी हमें आजादी मिलके 70 years हो चुके है, लेकिन अब तक हम US डॉलर की बराबरी नहीं क पा रहे हैं, लेकिन जहां तक आप Bitcoin को देखो, 8 साल हो है Bitcoin को launch होके और Bitcoin ने US डॉलर को कितना पीछे पचार दिया है, एक Bitcoin की value पूरे 9000 डॉलर, मतलब कि आप समझ जाओ कितना इसने डॉलर को पीछे चोड़ दिया, और इसी के चलते ये Twitter के जो CEO है, ये भी मानते है कि आने लौती करंसी बन जाएगे, अगर ये 10 साल तक टिक जाती है तो, तो गाइस इस चीज़ पर आपका क्या opinion है, आपका क्या review, आप क्या वांते हो कि Bitcoin जो है, क्या सच में आने वाले 10 सालों में Bitcoin ही एक लौती करंसी बन जाएगी पूरी दुनिया की, क्या Bitcoin आने वाले 10 सालों मे टिक पाएगी, इस चीज़ पर आपका जो भी opinion है भाई नीचे comment session में भाई जरूर बता के जाना, क्यूंकि मैं भी जाना चाता हूँ आपका review क्या है, और आपके इस पर points क्या क्या बनते है, अब बस वीडियो को मैं यही पर end कर देता हूँ, अगर आप लोग को वीडियो है पर हागरो, मैं चलता हूँ, बाई बाई